हेलो फ्रेंट्स मेरे स्पामिस्ट्री एंड अस्ट्रोलजी वीडियो चैनल पर आपका स्वागत है तो आज हम अनैल्सिस करेंगे इस हैंड का और चेक करेंगे इसमें क्या क्या नई चीजें हमें सीखने के लिए मिलती हैं तो as usual शुरू करेंगे fingers के analysis से उसके बार चेक करेंगे fingers की setting को and mounts को और सबसे last में हम चैक करेंगे lines को इस तरह से पूरे hand का analysis हम complete करेंगे तो चलिए मैं शुरू करने जा रहा हूँ सासा draw करता जाँगा आपके लिए ताकि आपको समझने में कुई दिक्कत ना हो तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इनकी जो fingers हैं वो हथेली के size से थोड़ी short नजर आ रही है और हथेली काफी fluffy नजर आ रही है यहाँ पर Venus Mount काफी prominent है इनका और fingers का size थोड़ा सा यहाँ पर short होता हुआ जो show करता है थोड़ी सी जल्दबाज nature को और अगर one by one finger को करके देखा जाए तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जो इनकी सूर्य finger है उसकी length काफी ज्यादा है इनकी तरजनी से जो थोड़ी से leadership qualities को कम कर रही है यहाँ पर तरजनी का short होना यानि गुरू की तरफ से थोड़ी weakness family की तरफ से सुख थोड़ा सा कम हो जाता है जैसे ही गुरू की finger या mount में कुछ problems आती है अदर्वाइस mount तो मुझे यहाँ पर काफी अच्छा दिखाई दे रहा है जो एक saving factor है इनके लिए और यहाँ पर गुरू finger का थोड़ा short होना leadership qualities को तो थोड़ा सा कम करेगा ही और और काफी creativity वाली qualities यानि के artistic qualities रहती है यहाँ पर शनी finger को अब देख सकते हैं काफी strong है शनी finger बिल्कुल सीधी काफी मेहनती nature को यह show कर रही है और अगर देखा जाए यहाँ पर इनकी जो finger है mercury बहुत अच्छी length में first falange तक पहुंचती हुई अच्छे communication skills की तरफ इशारा कर रही है थोड़ी सी shy nature यहाँ पर रह सकती है क्योंकि यहाँ पर जो इनका mount है जो mercury बुद्ध मौंट है वो थोड़ा सा low set हो रहा है otherwise काफी अच्छी length है इनकी mercury finger की जो इनको अच्छा business equipment देगी और साथ ही साथ अच्छे communication skills भी provide करेगी तो आगे देखते हैं one by one सारे mounts को एक जो है बनकर सामने आ रही है तो आप देख सकते हैं यहाँ पर थोड़ा सा low set होता हो mercury mount बाकी के mounts को अच्छी position even guru mount को भी यहाँ पर काफी अच्छी position मिलती हुई और यहाँ पर राजा loop की formation होती हुई काफी clearly आपको थोड़ा सा close up में दिखाना चाहूंगा राजा loop आप दे कर प्रेंट वाले जो pattern होते हैं उनसे जब एक loop create होता है लूप क्या होता है कुछ इस तरह से goal घुमावदार lines इस तरह से जो बारीक माउंट थोड़ा सा finger थोड़ी short हो रही थी लेकिन यहाँ पर आप देखें एक बहुती strong line बिल्कुल उपर तक पहुंचती हुई जो इनकी life line से निकल कर गुरू माउंट तक पहुंचती हुपर की तरफ और ऐसी ही कुछ और lines भी यहाँ पर देख पा रहा हूँ जो एक बहुती beneficial योगा इनके लिए बहुती progress रहती है like में जब इस तरह की lines गुरू माउंट तक पहुंचती है और इस तरह का राजा loop जब बनता है गुरू माउंट और शनी माउंट के बीच तो व्यक्ती को progress बहुत दिलवाता है और progress जो होती है बिजनस में भी होती है और social circle भी काफी अच्छा हो जाता है व्यक्ती का आगे बढ़ते हैं गुरू माउंट को हमने चेक किया काफी अच्छा गुरू माउंट इनका नजर आ रहा है और आगे देखते हैं यहाँ पर शनी माउंट को तो शनी यहाँ पर थोड़ा सा दबा हुआ दिखाई दे रहा है जिसकी वज़य से hard work इनको काफी करना क्योंकि शनी की वज़य से थोड़े डिलेज होते हैं जैसे गुरू यहाँ पर प्रॉमिनेंट है वैसा प्रॉमिनेंट शनी माउंट मैं नहीं देख पा रहा हूं लेकिन शनी रेखा यानि के एक फेट लाइन जिसको हम कहते हैं काफी अच्छी फेट लाइन जो life में comforts इन अच्छे finances रहेंगे और multiple income sources भी रह सकते हैं क्योंकि यहाँ पर डबल हो रही है इनकी फेट की लाइन लगबग जो age रहेगी यहाँ पर 40 के राउंट से दो income इनकी हो सकती हैं दो तरह की income इनकी हो सकते हैं एक तो main line चल रही है और एक यहाँ पर assistant फेट लाइन भी चलती हो तो struggle जादा रहने वाली है क्योंकि यहाँ पर शनी माउंट इनका थोड़ा सा week होता हुआ लेकिन शनी रेखा यहाँ पर काफी sport कर रही है तो income अच्छी रहेगी मेनत के साथ काफी अच्छी progress अपनी life में कर पाएंगे इसका साथ ही सूर्य माउंट को देखा जाए तो सूर ही यहाँ पर promising है कुछ इस तरह की सूर्य रेखा जो थोड़ी सी overlap तो हो रही है लेकिन एक अच्छी सूर्य रेखा और अच्छी लंबाई में सूर्य फिंगर का होना काफी अच्छी social circle की तरफ और name and fame की तरफ इशारा करता है तो यहाँ पर देख रहे हैं mercury माउंट को आप देख सकते हैं mercury line यहाँ पर नजर आ रही है कुछ इस level की काफी अच्छी mercury line और यहाँ पर mercury माउंट के ओपर कुछ खड़ी रेखाएं यहाँ पर होना शो करता है एक अच्छी business की समझ को तो ऐसे विकती business के मामले में काफी talented होते हैं और business के जरिये ही अपनी life में काफी आते हैं साथ में fate line का भी होना और भी इस चीज़ को बढ़िया कर देता है तो यहाँ पर दोनों लाइने मौजूद हैं सैटरन लाइन और mercury line तो इनके light में business के जरिये काफी अच्छी income रहने के chances यहाँ पर ज्यादा दिखाई दे रहे हैं तो चलिए mounts के बाद आगे बढ़ चलती हुई और बिल्कुल सीधी जो यहाँ पर पहुंच रही है गुरू mount तक बिल्कुल straight line का होना शो करता है काफी practical type की personality को और इस तरह की branches का होना यहाँ पर जो शुरू में आप देख सकते हैं इस तरह की branches शो करती है थोड़ी सी romantic और fluffy nature को लेकिन बहुत ज़ादा आदर की लाइन गुरू mount तक पहुंचती है ऐसे बहुत ही आदर्शवादी होते हैं प्रमपराओं को मानने वाले अपने धरम के बहुत पके लोग जिनके हाथ में ऐसी line हो और ऐसे व्यक्ति कभी किसी का बुरा भी नहीं करते काफी honest रहने वाले इनसान होते हैं और जिनके हाथ म जो गुरू mount तक हिर्दय की रिखा पहुंच रही हो तो यहाँ पर यह बहुत अच्छी रिखा इनकी मुझे नजर आ रही है और कुछ थोड़ी बहुत यहाँ पर lines ऐसी भी हैं जो इनको setbacks दिलवा सकती हैं जैसे यहाँ पर एक मंगल के साथ जुड़ती हुई line थोड़ा स aggression बढ़ाती है कुछ यहाँ पर आप देख सकते हैं हलकी सी lines नीचे की तरब लेकिन बहुत ज़ादा नहीं कुछ setbacks life में रह सकते हैं लेकिन overall heart की line बहुत अच्छी और अच्छे result देने वाली यहाँ पर नजर आ रही है आगे आप देख सकते हैं इनकी line of mind काफी लंबाई मे हैं और यहाँ पर एक island की formation होना जो मांसिक तनाव भी देती है तो यहाँ पर जो age मुझे नजर आ रही है 25 के around कुछ ऐसी procedure से भी इनको निकलना पड़ा होगा जिसमें इनको काफी ज़्यादा tension का भी सामना करना पड़ा होगा लेकिन आगे अगर line को देखे तो मुझे कोई भी problem नजर नहीं आ रही बहुत ही अच्छी और sharp इनकी mind की line मैं देख पा रहा हूँ तो काफी अच्छी यहाँ पर knowledgeable personality रहेगी और खासता और पर काफी sharp mind इनका यहाँ पर दिखाई दे रहा है चलिए आगे देखते हैं इनकी line of life को life की line यहाँ पर कुछ age में पहुंचकर ल line यहाँ पर disappeared है कटी हुई है लेकिन actually होता क्या है जब कुछ इस तरह से line बनती है और बाद में यहाँ से चलती है तो यहाँ का जो area है आप देख सकते हैं इसको fate line cover कर रही है तो इस age में चलकर कोई भी यहाँ पर इस तरह की prediction नहीं होती के यहाँ पर आकर health खराब होगी य है जो age होती है इस age में व्यक्ती अपनी life को कुछ देर के लिए enjoy करना छोड़ सकता है और काम में ज़्यादा involved हो सकता है तो 65 एक राउंड बहुत ज़्यादा hardship life में रह सकती है कुछ सालों के लिए और आगे से फिर life की line continue होती हुई और अच्छी तरह से बढ़ती हुई line त तो यहाँ पर 80 प्लस की नजर आ रही है काफी अच्छी age इनकी रहने वाली है लेकिन यहाँ पर आकर थोड़ी सी hardship बढ़ रही है life में जो लगबग इनको 4-5 साल का समय जो इनका रहेगा 65 से लेकर 70 के round वो इनको थोड़ा सा stressful समय भी इसको हम कह सकते हैं लेकिन होगा कुछ नहीं ऐसा और उसके बाद आप देख सकते हैं यहाँ से एक line का आकर जोड़ना यहाँ पर इनकी fate line में कुछ इस तरह की situation बनना जो भारी sport को भड़ाता है काफी भारी sport रहती है even spouse की तरफ wife की तरफ से अच्छी sport रहती है इन loss की तरफ से अच्छी sport में लेकर chances यहाँ पर द इनको life में मिलती रहेंगी और इस तरह का Venus Mount होना थोड़ा सा व्यक्ति को कामुक भी बनाता है sexuality की तरफ थोड़ा सा ध्यान व्यक्ति का ज्यादा रह सकता है क्योंकि यहाँ पर मंगल और Venus दोनों ही काफी उबरे होना यहाँ जो area है inner Mars का आप देख सकते हैं काफी उबरा लग्जरी की तरफ, comforts की तरफ ध्यान ज्यादा रहना और sexuality की तरफ भी ध्यान रहना तोड़ा सा इस तरह की चीज़ें life में रह सकती हैं otherwise यह amount जो अगर ज्यादा उबरे हुए ना हो तो ज्यादा अच्छा माना जाता है क्योंकि इससे गुस्सा बढ़ता है और इससे जो lux हैं उनकी तरफ, attachment उनकी तरफ, attractions ज्यादा बढ़ती है तो overall यहाँ पर इनको negative तो नहीं कह सकते हैं लेकिन over एक तरह से prominent हम कह सकते हैं यह दोनों mounts को और यहाँ पर moon area के उपर तिल का होना भी थोड़े से negative प्रभाव देता है मानसिक तनाव जैसी दिक्कतों को यह थोड़ा सब बढ़ाता है, moon के उपर इस तरह का तिल होना बहुत जादा अच्छा नहीं माना जाता, overall काफी अच्छी lines है इनके हाथ में तो कुछ ना कुछ तो negativity थोड़ी बहुत तो रहती ही है, लेकिन काफी अच्छी lines है, lines की जो formation है काफी clear है, काफी fine lines है और अगर आप यहाँ प पास पैसा भी बढ़ता जाएगा, तो यहाँ कुछ analysis थे इनके hand के बारे में और मेरी कोशिश यही रहती है, कि सभी सवालों के जवाब एक वीडियो में तो दे पाऊं, लेकिन फिर भी कोई ना कोई question रह जाता है, तो इनसे request है कि अगर इनका कोई question pending है, तो मुझे WhatsApp पे message क करें, तांकि दोबारा से इनके हाथ को देखकर इनके सवालों के जवाब टैमली मैनिर पर इन्हें दे पाऊं, अमीद करता हूं कि आपको मेरे यह वीडियो अच्छा लगा होगा, अगर यह वीडियो अच्छा लगा तो तो से like करें, share करें, और साथ ही साथ मेरा channel भी subscribe करे मेरा वीडियो वाच करने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद